हेलो गाइज, जैसा कि आपको पता है छायावाद के प्रवर्तक, छायावाद के मुख्य स्तंभ jaishankar prasad जी की जो कुछ रचनाएं हैं जो आपके एग्जाम में पूछी जाती हैं, बहुत ही साधारण और सरल भाषा में आपकी एक ट्रिक मैंने क्या करी है यहाँ पे बनाई हुई है। कैसे याद करेंगे हम लोग jaishankar prasad जी के द्वारा रचित प्रमुख रचनाएं जो हैं। क्या करना है आपको, केवल एक लाइन याद करनी है। जो लाइन है आपकी क्या कहते हैं जिसको, ग्राम आरा के, आरा एक ग्राम है जो कि आपके बिहार में पड़ता है, आपको पता होगा। तो ग्राम आरा के चंद्र प्रकाश काका झील से ध्रुव पर गए। किससे गए? झील से ध्रुव पर गए। एक बार फिर से रिपीट करिएगा, ग्राम आरा के चंद्र प्रकाश काका झील से ध्रुव पर गए। अब यहां से आपकी jaishankar prasad जी की जो प्रमुख रचनाएं हैं जो आपकी एग्जाम में पूछी जाती हैं वो कैसे याद होती हैं, आइए देखते हैं। तो इनकी कौन सी है, ग्राम से क्या हो जाएगा, कहोगे सर ग्राम हो जाएगी, ठीक है ना। आ से क्या हो जाएगा, कहोगे सर आ से आंसू हो जाएगी। रा से क्या हो जाएगा, रा से राज्य श्री हो जाएगी। चंद्र से आपकी चंद्रगुप्त हो जाएगी, चंद्रगुप्त भी इन्होंने ही लिखा है। प्रा से क्या हो जाएगा, कहोगे सर प्रा से प्रेम पथिक हो जाएगी। उसके बाद का से आपकी कामायनी हो गई जो इनका अंतिम खंडकाव्य है। सा से आपकी स्कंदगुप्त हो जाएगी। उसके बाद बचे काका जी, तो काका से क्या हो जाएगी, कानन और कुसुम हो जाएगी। क्लियर है। उसके बाद आपकी झील से क्या हो जाएगी, झील से झरना हो जाएगा। ला जो बचा हुआ है उससे लहर हो जाएगी। और ये जो ध्रुव है ये आपसे क्या हो जाएगी, ध्रुव स्वामिनी हो जाएगी। तो ये jaishankar prasad जी की प्रमुख रचनाएं थी। अब यहां पे थोड़ी सी तथ्यात्मक जानकारी आप ले लीजिएगा जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपसे कभी कभी पूछी जाती है। ये जो ग्राम है इनकी, ये 1912 में इंदु एक साप्ताहिक पत्रिका थी उसमें आई थी। ये इनकी प्रथम कहानी है। ये कौन सी कहानी है? ये इनकी प्रथम कहानी है। आपसे कभी भी पूछा जाए कि jaishankar prasad जी की प्रथम कहानी कौन सी है, तो jaishankar prasad जी की प्रथम कहानी ग्राम है, 1912 में आई थी। इंदु एक इनकी साप्ताहिक पत्रिका चल रही थी उसमें। उसके बाद एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहीं से पूछा जाता है कि इनका अंतिम खंडकाव्य कौन सा था, तो कामायनी इनका अंतिम खंडकाव्य है। कामायनी रचना आपके jaishankar prasad जी की है, हमेशा याद रखिएगा। तो आपको केवल ये लाइन याद रखनी है, ग्राम आरा के चंद्र प्रकाश काका झील से ध्रुव पर गए। jaishankar prasad जी जो कि आपके छायावाद के प्रमुख स्तंभ माने जाते हैं, छायावाद के प्रवर्तक माने जाते हैं, उनकी इंपॉर्टेंट रचनाएं जो आपके एग्जाम में पूछती हैं आपको बहुत आसानी से याद हो गई होंगी, ऐसी उम्मीद करता हूं। ऐसी ही शानदार वीडियो पाने के लिए, ऐसी ही शानदार ट्रिक पाने के लिए हमारे चैनल को सभी लोग सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकॉन को दबा दीजिएगा। और अगर ये जानकारी अच्छी लगी है, वीडियो आपको अच्छी लगी है, तो सभी लोग आप एक बार इसको क्या करिएगा, शेयर कर दीजिएगा। सभी लोग अच्छे से शेयर करके और लाइक वाला बटन जरूर दबाइएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद। अगली वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होती है। Thank you so much. और 12 बजे डेली आपकी हिंदी की क्लास चलती है जो कि पूरे ट्रिक पे आधारित क्लास होती है, तो उसका भी आनंद जरूर उठाएं। 12 बजे लाइव जरूर आएं। Thank you so much.